विगत कुछ वर्षों से CIMS में मेडिकल छात्र छात्राओं ने एडमिशन को लेकर वो रुचि नहीं दिखाई है जो संभागीय आयुर्विज्ञान संस्थान में भर्ती के लिए नजर आने चाहिए। इस वर्ष भी इन्हीं हालातों को देखते हुए अंतिम तिथि को ज्यादा दिनों तक खींचने की बात कही जा रही है। मेडिकल छात्र छात्राओं को Chhattisgarh Institute of Medical Science college में भर्ती बाकी मेडिकल कॉलेज से सुटेबल न लगता हो तभी तो रिक्त सौ सीटों के लिए भी छात्र छात्राओं का इंतजार बना रहता है। इस वर्ष भी 20 जुलाई से रिक्त 100 सीटों के लिए काउंसलिंग जारी है, जिसमें प्रथम चरण में ऑल इंडिया कोटे के सीटों को भरने प्रयास जारी है।
अंतिम सप्ताह में पुनः इन 18 ऑल इंडिया एवं सेंट्रल नॉमिनी सीटों के लिए प्रवेश दिया जाएगा। राज्य पूल की काउंसलिंग की प्रक्रिया, सीटों का आवंटन, लॉकिंग हो किया जा चुका है, उसकी अंतिम तिथि खत्म हो गई है। 29 तारीख से प्रारंभ होकर प्रथम चरण में तीन तारीख तक और उसके बाद फिर विभिन्न अन्य दो चरणों में वो प्रक्रिया संपन्न कराई जाएगी और अगस्त से फिर कक्षाएं प्रारंभ की जा सकेंगी।
उनतीस तारीख को प्रथम चरण में काउंसलिंग के बाद एक से 10 अगस्त तक बयासी आरक्षित अनारक्षित सीटों के लिए काउंसलिंग चलेगी। इस वर्ष अंतिम तिथि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर 30 सितंबर तक तय की गई है। इस तिथि तक अंतिम रूप से एडमिशन ली जा सकती है, जिसके बाद भी बावी डॉक्टरों की पढ़ाई शुरू की जा सकेगी।